आज की इस वीडियो में बात करेंगे समावेशी शिक्षा क्या है, what is inclusive education. Inclusive education से पहले इंटीग्रेटेड एजुकेशन हमने पढ़ी, उससे आगे समावेशी शिक्षा में क्या अंतर हुए ये हम देखेंगे। इंटीग्रेटेड एजुकेशन से स्पेशल चाइल्ड जो था सामान्य बच्चों के साथ बैठकर पढ़ने लगा, लेकिन उसका कोई फ़ायदा नहीं हुआ। वो पिछली क्लास में हमने डिस्कस किया क्यों, क्या, कैसे। लेकिन समावेशी शिक्षा इंटीग्रेटेड एजुकेशन का एक सुधरा हुआ रूप था। उसने किस तरीके से स्पेशल एजुकेटर्स को, स्पेशल बच्चों को और पूरे समाज को फ़ायदा पहुंचाया है। ये पूरा का पूरा चैप्टर आपको DSSSB special educator के एग्ज़ाम में, PRT, TGT, PGT जो नॉर्मल वाला है उसके एग्ज़ाम में भी, और CTET के एग्ज़ाम में 5 नंबर का कोई भी ऐसा एग्ज़ाम उठाकर देख लो टीचिंग वाला जिसमें ये यहाँ से क्वेश्चन ना आते हों, हर एक में आते हैं। तो पूरा ध्यान लगाकर ईमानदारी से पूरा इस वीडियो को देखना। अगर आप बीच में छोड़ने वाले तो अभी छोड़ के चले जाओ, क्योंकि फिर फ़ायदा नहीं होगा कुछ भी, बेवजह अपना भी टाइम वेस्ट करोगे। तो पूरी वीडियो देखनी है, ठीक है दोस्तों। शुरू करते हैं आज की इस वीडियो को। ये जो क्लास होगी दोस्त, इसमें समावेशी शिक्षा को ध्यान से देखते हैं। इससे पहले एकीकृत शिक्षा हमने देखी थी, इंटीग्रेटेड एजुकेशन, नहीं देखी है तो वीडियो देख लेना। एकीकृत शिक्षा का ये एक इंप्रूव्ड रूप है, सुधरा हुआ रूप है। क्यों? क्योंकि एकीकृत शिक्षा में विशिष्ट बच्चे सामान्य बच्चों के साथ बैठकर तो पढ़ रहे थे, लेकिन उन्हें किसी प्रकार की सुविधाएं नहीं दी जा रही थी। उनके लिए स्पेशल एजुकेटर भी स्कूल में नहीं लाए जा रहे थे। नॉर्मल टीचर्स को थोड़ा बहुत और ट्रेन करके ही उनसे पढ़वाया जा रहा था। तो अपंग बालकों को सामान्य बालकों के साथ एक ही विद्यालय के अंदर एक ही कक्षा में शिक्षा ग्रहण करने का यह प्रावधान बनाया गया। ये एकीकृत विद्यालयों से बेहतर था, क्योंकि इसमें सुख सुविधाएं और वातावरण जो होना चाहिए विशिष्ट बच्चों के अनुकूल था। मेरा मतलब है सुख सुविधाओं का मतलब है कि उन्नत पाठ्यक्रम, यानी कि जो करिकुलम था वो सामान्य बच्चों का और विशिष्ट बच्चों का अलग होगा। मान लो एक तीसरी क्लास है, तीसरी क्लास में अगर समावेशी शिक्षा के तहत चीज़ें चल रही हैं तो जो विशिष्ट बच्चे हैं उनका करिकुलम अलग मिलेगा और जो सामान्य बच्चे हैं उनका करिकुलम अलग मिलेगा। लेकिन इंटीग्रेटेड एजुकेशन में, एकीकृत वाले में क्या हो रहा था कि एक क्लासरूम है तीसरी, तो तीसरी में पढ़ने वाले सभी बच्चों का करिकुलम सेम मिलेगा, चाहे वो सामान्य हो चाहे विशिष्ट हो। तो जो चीज़ सामान्य बच्चों के लिए है वो विशिष्ट बच्चों के लिए कैसे हो सकती है? समझ रहे हो मेरी बात? तो इस कमी को दूर किया गया। जो करिकुलम था वो भी अलग अलग बना। विद्यालय की जो बनावट थी, जैसे सीढ़ियों की जगह के साथ साथ रैंप, शौचालय जो थे वो इनके अनुकूल हो गए विशिष्ट बच्चों के। बुनियादी जो ढांचा था स्कूल का वो चेंज हुआ। शिक्षकों की टीम अलग आई, स्पेशल एजुकेटर सामान्य शिक्षकों के साथ मिलकर पढ़ाने लगे। समावेशी शिक्षा में एक क्लासरूम के अंदर दो टीचर होते हैं, एक जो सामान्य बच्चों को पढ़ाता है, एक जो विशिष्ट बच्चों को पढ़ाता है। तो समावेशी शिक्षा ने देखिए विशिष्ट बच्चों के लिए एक अलग टीचर लाने का प्रावधान किया। डॉक्टर, मनोवैज्ञानिक, इन सब की शिक्षा के अंदर एंट्री हो गई।
देखिए, समावेशी शिक्षा को लाभदायक बनाने के लिए एक विशेष प्रकार का पाठ्यक्रम बनाया जाता है। यह पाठ्यक्रम इस प्रकार से बनाया जाता है कि दिव्यांग बच्चों को लाभ मिले और साथ ही सामान्य बच्चों को भी कोई नुकसान ना हो, क्योंकि एक क्लासरूम के अंदर सामान्य और विशिष्ट दोनों बच्चे बैठकर पढ़ रहे हैं। तो जब तक किसी के फायदे की सोचे, नुकसान की भी सोचनी पड़ेगी, कहीं नुकसान ना हो जाए। तो दोनों का करिकुलम ही अलग हो गया, शिक्षक ही अलग हो गए। उससे क्या होगा, किसी को दिक्कत ना हो। और ऐसा वातावरण दिया गया बच्चों के लिए जो विशेष बच्चे थे कि वो सीख सके, और उनके लिए ट्रेंड स्पेशल एजुकेटर लाए गए, वो टीचर जो स्पेशल बच्चों को पढ़ाएंगे। ठीक है, एक याद रखना दोस्तों, स्कूल्स डिजाइंड एंड इंफ्रास्ट्रक्चर के ऊपर भी ध्यान दिया गया, जैसे मैंने बताया शौचालय, और जैसे मैंने बताया रैंप वगैरह और बाकी सभी सुविधाएं जो बच्चे को हेल्प करे, विशिष्ट बच्चे को सीखने में, वो उन्हें दी गई। तो अब आठ मेन पॉइंट देख लेते हैं समावेशी शिक्षा के। ये तो मैंने आपको पूरी जड़ समझा दी, रीढ़ की हड्डी समझा दी कि एकीकृत और समावेशी क्या क्या थी। अब समावेशी शिक्षा की विशेषताएं देखो। पहली विशेषता है समावेशी शिक्षा से अपंग बच्चों में सामान्य बच्चों के समान मानसिक विकास होता है। बिल्कुल ठीक है, एक एनवायरनमेंट ऐसा दिया जाता है जहां पर विशिष्ट बच्चे सामान्य बच्चों के साथ बैठकर पढ़े, उनसे इन्फीरियर कभी फील नहीं करेंगे वो। ऐसा ऐसा होने पर अगर साथ में बैठकर पढ़ते हैं तो वो अपने आप को उनका ही एक हिस्सा मानेंगे। यह शिक्षा अधिक खर्चीली होती है क्योंकि इसमें विशेष शिक्षकों के साथ साथ डॉक्टर, मनोवैज्ञानिक रखने की आवश्यकता होती है। ये तो बात है ही यार, जो मेन स्ट्रीम एजुकेशन है, जो मेन स्ट्रीम एजुकेशन है उसमें क्या है, उसमें एक सामान्य टीचर लाए, एड ऑफ पे, कॉन्ट्रैक्ट पे पाँच हज़ार रुपये की मैडम से सारे बच्चे पढ़वा दिए। आजकल तो ये चल रहा है। अब आप उस पाँच हज़ार रुपये की मैडम से स्पेशल बच्चे पढ़वा लोगे? नहीं पढ़वा सकते। तो आपके लिए एक चैलेंज है कि ये जो समावेशी शिक्षा के कंसेप्ट को आप अपनाना चाहते हो, लागू करना चाहते हो, तो उस उस उसको अपनाने के लिए हाई क्वालिटी के टीचर होने चाहिए और वो ट्रेंड होने चाहिए। कैसे? स्पेशल एजुकेशन में। तो in this education special educators are needed. तो इसमें पहली चीज क्या है, इंग्लिश वालों आप दिक्कत मान रहे थे तो मैं बता देता हूं। देखो इंग्लिश मैंने साथ साथ यूज कर ली है कहीं, आप ये बोलो। अब समावेशी शिक्षा से अपंग बच्चों में सामान्य बालकों के समान मानसिक विकास होता है। In inclusive education the mental development of special child is equal to the mental development of normal child. It is very favourable, ये हो सकता है ऐसे। दूसरा, it is very expensive method because if you want to provide all the facilities and if you want to change the infrastructure of the school according to the needs of these students, then you have to invest a lot of money. बहुत ज़्यादा पैसे खर्च करने पड़ेंगे। You have to pay to special educators to, आपको स्पेशल एजुकेटर भी बुलाने पड़ेंगे तो उनको पैसे दो, डॉक्टर बुलाएंगे उनको पैसे दो, मनोवैज्ञानिक बुलाएंगे उनको पैसे दो। तो this is very expensive method. यह शैक्षिक एकीकरण, एजुकेशनल इंटीग्रेशन को सुनिश्चित करती है। It make sure and educational integration. Educational integration का मतलब है एजुकेशन के क्षेत्र में कितने भी बच्चे जुड़े हुए हों, एजुकेशन के क्षेत्र में सामान्य बच्चे भी हैं, विशिष्ट बच्चे भी हैं, मेंटली रिटार्डेड बच्चे भी हैं, पिछड़े बच्चे भी हैं, बाल अपराधी बच्चे भी हैं, तो उन सबको एक पृष्ठभूमि पर लेके आना है, उनका एकीकरण करना है। एकीकरण यानी कि सबको एक कर देना। तो समावेशी शिक्षा, inclusive education emphasis on educational integration. तीसरा पॉइंट भी आप समझ गए होंगे। चलिए चौथा देखते हैं। यह सामाजिक एकीकरण को भी सुनिश्चित करती है, सोशल इंटीग्रेशन, क्योंकि यह शिक्षा के अधिकार, राइट टू एजुकेशन का अनुपालन करती है। यह व्यवस्था जाति और धर्म के आधार पर भेदभाव नहीं करती। Inclusive education also provide a platform for all the students to show the social integration, and the right to education provide us a platform where there is no difference of caste, religion, race, color, etc. यानी कि जो हमारी समावेशी शिक्षा है उसमें सभी बच्चों को एक, एक समान दर्जा दिया है, सबको शिक्षा का अधिकार प्राप्त है 6 से 14 साल के बच्चों को, और समाज से आने वाले सभी बच्चे इकट्ठा बैठकर इसमें पढ़ते हैं। तो सोशल इंटीग्रेशन, सामाजिक एकीकरण, यानी कि समाज में अलग-अलग तरीके की जो विविधताएं हैं उनको एक करना, तो सामाजिक एकीकरण भी है, क्योंकि एक टीचर की क्लास में अलग-अलग सामाजिक पृष्ठभूमि से आने वाले बच्चे मिलेंगे और वो एक साथ बैठकर क्यों पढ़ रहे हैं, समा-, इसकी सामाजिक समावेशी शिक्षा, inclusive education की वजह से। तो चौथा पॉइंट भी आप समझ गए होंगे। लाइक का बटन जरूर दबाएं दोस्तों। चलिए पांचवा पॉइंट देखते हैं। पांचवा पॉइंट क्या है? यह शिक्षा भारतीय संविधान के समानता के सिद्धांत यानी प्रिंसिपल ऑफ इक्वेलिटी का अनुपालन करती है। अर्थात समावेशी शिक्षा जो सुविधाएं सामान्य बालक को प्रदान करती है वही सुविधाएं अपंग बालक को भी प्रदान की जाती है। Inclusive education make sure the principle of equality which is in our Bharat के संविधान के अंदर है, in Indian constitution, Indian constitution के अंदर प्रिंसिपल ऑफ इक्वालिटी है। इसका मतलब यह है कि हर एक इंसान बराबर है, कोई भी बच्चा है, चाहे वो किसी जाति का हो, धर्म का हो, चाहे वो विशिष्ट हो, चाहे सामान्य हो, सबको पढ़ने का मौका मिलेगा। कोई एक स्कूल है मान लो, यहां पर इस स्कूल में कोई व्यक्ति विशेष के बच्चे नहीं जाएंगे, इसमें हर एक तबके के बच्चे आएंगे। क्यों? क्योंकि हमारे भारत देश के अंदर राइट टू इक्वालिटी है, समानता का अधिकार है। ठीक है, आगे देखो छठा, समावेशी शिक्षा में सभी सामान्य व अपंग बच्चे एक दूसरे के नजदीक आते हैं, जिससे अपंगों के प्रति विद्यालय और विद्यालय के बाहर वातावरण अच्छा बनता है। बिल्कुल ठीक है, यानी कि in inclusive education Normal and special child learn together and by this it forms a very good environment for everybody in which normal child is respectful towards the special child. देखो, आपको पता है कि विशिष्ट बच्चों को बाहर कार्टून की तरह देखा जाता है, ज्यादातर लोग ऐसा देखते हैं, जो कि बहुत घटिया बात है। ऐसा क्यों? क्योंकि वो बचपन में विशिष्ट बच्चों के साथ नहीं पढ़े, उनके साथ बातचीत नहीं की। अगर आप शुरुआत से ही बच्चों को विशिष्ट बच्चों के साथ पढ़ाएंगे, कोई फर्क नहीं रखेंगे, तो बड़े होकर भी उनके दिल में कभी ये नहीं आएगा कि ये हमसे अलग है। उन आदमियों के दिल में क्यों आता है कि ये हमसे अलग है? इसलिए आता है क्योंकि बचपन में कभी पढ़े नहीं, हमारे यार दोस्त नहीं बने वो, उनसे हमने कभी बातें नहीं की, उनकी बातें कभी हमने समझी नहीं। तो ऐसे में हम थोड़ा सा हीन दृष्टि से, हम नहीं, जो घटिया लोग होते हैं वो हीन दृष्टि से देखते हैं। लेकिन समावेशी शिक्षा में बच्चे एक दूसरे के नज़दीक आएंगे जब बचपन से ही वो समझेंगे कि ये हमारा हिस्सा है हमारे समाज का, तो बड़ा होने के बाद तो भेदभाव करने का सवाल ही उठ पैदा नहीं होता। ठीक है ना? क्या हो रहा है, बचपन से लेके अब तक तो वो यही देखते आ रहे हैं सामान्य बच्चे की ये विशिष्ट बच्चे को हीन दृष्टि से। बड़े होने के बाद आप उन्हें उपदेश देते हो नहीं ये आपके बराबर है, तो उपदेश कोई नहीं मानता, शुरुआत से ही काम करना पड़ेगा। तो इसलिए समावेशी शिक्षा बहुत अच्छा काम है इस मद्देनजर इस चीज़ के। यह शिक्षा अपंग बच्चों को समाज में सामान्य बच्चों के समान जीवन यापन करने के लिए तैयार करता है। Inclusive education make a special child ready to face the world like normal child. जैसे सामान्य बच्चा विश्व को, अपने जीवन को फेस करता है, वैसे ही एक सामान्य बच्चे की तरह विशिष्ट बच्चा भी कुछ चेंजेस करके एक सामान्य लाइफ जी सकता है। इसके लिए समावेशी शिक्षा ने काफ़ी अहम भूमिका निभाई है। इसमें बच्चे को ट्रेन किया जाता है जिससे कि he will be able to live his life happily and he will be able to do his daily basic work. आगे, सामान्य बच्चे भी अपंग बच्चों के साथ रहते रहते अपने आप को उनके साथ समायोजित कर लेते हैं, बिल्कुल एडेप्ट कर लेते हैं सामान्य बच्चे स्पेशल बच्चों के साथ रहते रहते हैं। दे दे ऑल्सो फील कि they are the part of our culture, our society, अटूट हिस्सा है वो भी हमारे समाज का। ऐसा सामान्य बच्चे सीखेंगे अगर उन्हें समावेशी शिक्षा के तहत उनके साथ पढ़ाया जाए। तो दोस्त, आज की एक क्लास थी जिसमें हमने देखा कि जो इंटीग्रेटेड एजुकेशन थी उससे बेटर, उससे आगे जो समावेशी शिक्षा आई, जिसने विशिष्ट बच्चों को और सामान्य बच्चों को जोड़ा, और जो कमी रह रही थी कि विशिष्ट बच्चों को जो सुविधाएं नहीं दी जा रही थी, जिसकी वजह से उनका साथ बैठने का कोई फायदा नहीं हो रहा था एकीकृत शिक्षा में, उन सभी दिक्कतों को दूर करने की कोशिश की गई किसमें, समावेशी शिक्षा में। तो दोस्त, एकीकृत और समावेशी शिक्षा आप देख चुके हैं। अगली जो क्लास होगी उसमें हम देखेंगे एकीकृत और समावेशी शिक्षा में अंतर क्या है। ठीक है, तो वीडियोस को लाइक करें, दोस्तों तक शेयर करें, ऐसी अमेजिंग वीडियोस आपके लिए आते रहेंगी। टेक केयर दोस्तों।